क्या सच में ये भी आपको और भी सस्ते में मिलने वाली है? क्योंकि ये बात मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं कह रहा, क्योंकि fame 3 subsidy का अनाउंसमेंट हो चुका है और आपको पता होना चाहिए कि दो महीने में fame 3 subsidy आ जाएगा। और ये सिर्फ टू व्हीलर के लिए नहीं है, फोर व्हीलर हो या चाहे आप बस ले लो, सबके लिए पर्टिकुलर Subsidy है। और टोटल budget आप सुनोगे ना तो आप भी खुश हो जाओगे कि भाई मैं अभी अपनी कोई भी गाड़ी आपने बुक कराई हो ना ईवी, आप अभी जाके उसको कैंसिल कर दोगे, आप बोलोगे मैं दो महीने रुकूंगा और एकदम ज़्यादा पैसे का मैं बेनिफिट उठाऊंगा। अब वो कैसे, जो भी लोग नए हैं उनको पता होगा कि अभी पर kilowatt मिल रहा है फाइव थाउजेंड रुपीज़ एक kilowatt का, बट fame 3 subsidy में आप सोच भी नहीं सकते, आपको दस से बारह हज़ार रुपये वापस से मिलना चालू हो जाएगा। इवन fame 2 से तो ज़्यादा ही मिलेगा। तो आप सोचो अगर आप फोर kilowatt की बैटरी लेते हो तो आपको चालीस पैंतालीस हज़ार का तो ऐसे ही फ़ायदा होने वाला है भाई, मतलब कि आपका कॉस्ट कितना कम हो जाएगा। और अभी अगर आप वो गाड़ी एक, एक लाख, एक लाख बीस हज़ार की ले रहे हो तो सोचो fame 3 के बाद वो आपको नब्बे हज़ार अस्सी हज़ार की पड़ने वाली है। तो यही बात में हम बात करेंगे, आप कोई भी ईवी लेने वाले हो, सिंपल वन ही क्यों ना हो, उसके रिलेटेड भी अपडेट है कि आपको कितना प्राइस किसका पड़ेगा और सबके लिए budget कितना आया और fame 3 subsidy आपका अप्लाई कब से हो जाएगा। जो भी लोग नए हैं और जिनको fame के बारे में नहीं पता तो दस सेकंड ये वाली बात सुन लो। 2015 में पहला fame लागू किया गया था। उस टाइम EV vehicle का क्रेज़ बिल्कुल कम था, तो प्रमोट करने के लिए कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा EV vehicle पे शिफ्ट करें क्योंकि पॉल्यूशन ज़्यादा हो रहा था, तो वो निकाला गया था। जिसके वजह से Subsidy का मतलब होता है कि सरकार आपकी थोड़ी सी हेल्प कर देती है, मतलब कंपनी को पैसा दे देती है उनके मैन्युफैक्चर का, ताकि हमको दाम कम पड़े। जैसे कि नॉर्मल हम पेट्रोल स्कूटी लेने जाते तो सत्तर हज़ार अस्सी हज़ार में मिल जाती है, वहीं अगर हम ईवी लेने जाए तो उस budget में नहीं मिलेगी, उसका हमको one lakh ten thousand one lakh pay करना ही पड़ेगा। और वहीं अगर आप अच्छी क्वालिटी की टी वी एस जैसी गाड़ी या एथर जैसी गाड़ी लेते हो तो आपको दो दो लाख रुपए पे करने पड़ेंगे। बट fame 2 लॉन्च हुआ, उसके बाद इन गाड़ी का प्राइस कम हुआ। अब fame 3 का जो प्राइस आएगा ना वो और भी कम होने वाला है। तो आप अभी से गाड़ी लेके अपना पैसा बर्बाद कर रहे हो, तो अब कितना कम होगा, budget क्या आया है, वो सब के बारे में हम बात करेंगे। जो fame 2 का budget था 2019 में आया था और वो 2024 के अप्रैल तक का चला। उसमें आपको सेवन थाउजेंड बसेस का, फिफ्टी थाउजेंड ई रिक्शा का और ten lakh E two scooter का, यानी कि इस टू व्हीकल में अपनी स्कूटी हो गई या बाइक हो गई, उसका budget आया था दस करोड़ रुपए। ठीक है, सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट ये कंपनी को देती थी, बट कंपनी उस टाइम क्या करती थी, गवर्नमेंट से झूठ बोलती थी, ज़्यादा से ज़्यादा कॉस्ट का पैसा बताती थी और क्वालिटी बिल्कुल भी कम देती थी, क्योंकि जिस हिसाब से वो प्राइस ले रही तो क्वालिटी उस हिसाब से प्रोवाइड नहीं करती थी और प्राइस बहुत ज़्यादा होता था। अभी तो फ़िलहाल ओला की मैं बात करूँ कि प्राइस बहुत ज़्यादा कम है, बट जब हम लोग गाड़ी लिए थे 2022 में 23 में, तब इसकी प्राइस इतनी ज़्यादा हाइप होती थी और उस हिसाब से हमको चीज़ें देखने को भी नहीं मिलती थी। और अभी भी फ़िलहाल बी एल डी सी ही मोटर मिल रहे हैं, तो अभी तो आपका फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि डिलीवरी तो आपको पता है कि चाहे आप की लो या कभी भी लो, एक बार गाड़ी लॉन्च हो जाती है तो उसके बाद डिलीवरी 10 से 15 दिन में मिल जाती है। और एक गुड न्यूज़ ये भी है कि और भी मॉडल लॉन्च होने वाले, अब fame 3 की बात करते हैं, वो कब से अप्लाई होगा और उसमें चेंजेस क्या क्या किए गए, क्योंकि सबसे बड़ी बात है ना कि इसमें चार्जिंग स्टेशन लगाने की बात की गई है, सस्टेनेबिलिटी में भी बात की गई है, यानी कि आप रिसाइकल में भी फोकस कर सकते हो, मतलब कि और जो भी नए ईवी मैन्युफैक्चर है वो भी अब उभर के बाहर आ सकते हैं। तो जो fame 3 का जो बजट है ना वो 12 करोड़ रुपये है, fame 2 से 2000 करोड़ रुपये ज़्यादा, ठीक है। और ये कब तक चलता है ये डिपेंड करता है कि आपकी कितनी यूनिट सेल होती है, और इसमें डिसाइड किया जाएगा कि पहले जैसे सेवन थाउजेंड ई बसेस के लिए था, अब यहाँ पे फिफ्टीन थाउजेंड ई बसेस कर दिया जाएगा। उसके बाद थ्री व्हीलर की भी क्वांटिटी बढ़ा दी जाएगी और टू व्हीलर की भी क्वांटिटी बढ़ा दी जाएगी। जैसे ही जैसे टू व्हीलर अपना नॉर्म्स को पूरा कर लेते हैं, इतनी टू व्हीलर सेल हो जाती है उसके अंडर में, तो fame 3 बंद हो जाएगा। तो कंपनी ऐसा नहीं कर सकती कि एक kilowatt में बीस हज़ार देना चालू कर दे, क्योंकि फिर इस हिसाब से देखा जाए तो अगर पर kilowatt ट्वेंटी थाउजेंड मिलना चालू हो जाएगा तो जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा और ईवी व्हीकल फिर नया फेम लाना पड़ेगा। तो ऐसा नहीं कर सकते, एकदम बजट में उनको तय करना पड़ेगा। बट अभी आपको जो फाइव थाउजेंड मिल रहा है ना, उससे तो आपको कई ज़्यादा ही देखने को पड़ेगा। अब इसमें नए नए चीज़ क्या है, सबसे पहली बात कि जो नए ईवी मैन्युफैक्चर है ना, चाहे वो लोकली क्यों ना, उनको प्रमोट किया जाएगा और एक अच्छी बैटरी बनाई जाएगी, अच्छी गाड़ी बनाई जाएगी। मतलब अब कोई भी अपनी गाड़ी को ऐसे ही लॉन्च नहीं कर सकता कि जिसमें रिस्क हो, क्योंकि अगर हम नॉन कंपनी की गाड़ी लेते हैं, जैसे कि आपको तो मेन मेन कंपनी पता है, Ola, Ather, T V S, iQube, Simple One, तो इसमें आप भले ही ट्रस्ट कर सकते हो। बट कुछ कुछ कंपनियां क्या रहती है जिनके बारे में हम जानते नहीं हैं, कुछ बैचलर्स उनको, उनको स्टार्ट कर देते हैं या कुछ स्टार्टअप कंपनी उनको स्टार्ट करती है, तो उसमें बैटरी का खतरा बढ़ जाता है फटने का, और बैटरी कहाँ से प्रोड्यूस हुई है, कहाँ मैन्युफैक्चर हुई है। और इंडिया में ही बैटरी मैन्युफैक्चर के बहुत सारे प्लांट लगाए जाएंगे, जिसके वजह से जॉब में भी आसानी होगी, लोगों को अनएम्प्लॉयमेंट से राहत मिल जाएगा, साथ ही में इंडिया का भी ग्रोथ होगा। दूसरी बात कि इसमें नए चार्जिंग स्टेशन बनाए जाएंगे, जिसमें आपकी ईवी के हिसाब से वहाँ पे बैटरी रखी जाएगी, चाहे वो चार्जेबल हो, और अगर वो डिटैच नहीं होती है तो आप वहाँ पे भी जाके चार्ज कर सकते हो। मे भी कुछ एक्स्ट्रा पे करना पड़े आपको चार्जिंग का, या कुछ नया प्रोडक्शन किया जाएगा। बट ये बजट के बाद सब कुछ आपका होना चालू हो जाएगा और ये सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से है, तो इसमें आपको लेट होते उतना ज़्यादा नहीं दिखेगा। जैसे कि ओला बोल रहा है कि अपना चार्जिंग स्टेशन बनाएगा खुद का, बट उन्होंने फरवरी में बोला था तीन मंथ में बन जाएगा, बट अभी तक कुछ भी नहीं बना, मतलब कि टेन परसेंट भी चालू नहीं हुआ होगा। तो इस वजह से बोल रहा हूँ कि ये अपना सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, तो यहाँ पे आपको बहुत बेनिफिट देखने को मिलेगा। अब आते हैं कंपनी की चालाकी के बाद, यहाँ तक आप सुन लिए। अब एक एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ कि एथर अपनी प्राइस अभी भी कम नहीं कर रहा है, ठीक है, लेने वाले इसको ले नहीं रही है। ओला वही दिमाग से खेलता है कि मैं प्राइस कम करके बेचूंगा पर ज़्यादा बेचूंगा। बट सपोज़ अगर इसकी ex showroom price FAME three subsidy के बाद, जैसे कि फ़िलहाल अभी डेढ़ लाख है, एक एग्जांपल से मैं आपको बता रहा हूँ, एथर रिश्ता भी लेते हो तो चलो one lakh thirty five thousand ex showroom और one lakh fifty thousand ex showroom आपको पड़ेगा। तो वहीं पे अगर हम fame 3 subsidy आ जाता है और फोर kilowatt की बैटरी है three point something kilowatt की, तो उसमें आपको टेन थाउजेंड के हिसाब से थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ आराम से कैशबैक देखने को मिल जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। बट क्या पता कंपनी उस बार अपनी स्कूटर की प्राइस 1.5 लाख के बदले 1.7 लाख एक्स शोरूम कर दे, तो कंपनी अपनी प्राइस अगर बीस हज़ार बढ़ा भी देगी और Subsidy आपको तीस हज़ार मिलेगा तो आपका फ़ायदा कितने का हुआ, सिर्फ दस हज़ार का हुआ। तो ये डिपेंड करता है कंपनी के प्राइस के ऊपर। दूसरा कंडीशन एकदम ईजी एग्जांपल समझाऊंगा, आप बिल्कुल समझ जाओगे। ओला की की वाली वेरिएंट टू kilowatt कितने की आती है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड की। सेंट्रल गवर्नमेंट Subsidy आपको कितनी देगी, टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड। तो बीस हज़ार तो आपका ऐसे ही ऑफ हो गया। तो क्या ओला उसको पचपन हज़ार में बेचेगी एक्स शोरूम? बिल्कुल भी नहीं। उस टाइम वो उसकी प्राइस कर देगी एटी थाउजेंड, एटी फाइव थाउजेंड। तब गवर्नमेंट अगर आपको बीस हज़ार की Subsidy देती है तब वो वापस आपका सिक्सटी फाइव या सेवेंटी फाइव थाउजेंड बढ़ जाएगा। तो ओला उसको मे बी नाइन्टी थाउजेंड कर सकते। तो यहाँ पे फ़ायदा किसका हुआ, कंपनी को हुआ। बट दूसरी तरफ अब आपका फ़ायदा कैसे होगा, अभी बहुत लोग T V S I cube लेना चाहते हैं। मेरे को भी बहुत लोग कमेंट करते हैं कि भाई हम T V S I cube इसलिए लेना चाहते हैं क्योंकि उसका लुक सबको पसंद है, बॉडी की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, इवन एथर भी लेना चाहते हैं, बट उसका बजट इतना ज़्यादा है कि हम उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे। वहीं fame 3 subsidy के बाद उसकी एक्स शोरूम प्राइस में थोड़ा सा गिरावट आएगी, क्योंकि इन लोग ने प्राइस नहीं बढ़ाई है और उस टाइम प्राइस कम हो जाएगी। लोग चाह के भी कम नहीं कर सकते, इनका लॉस होता है। इनके इंटरव्यू में हमेशा सुनने हुआ है कि इन लोग प्राइस इसलिए कम नहीं करते क्योंकि इनका लॉस हो जाता है। बट ओला रिस्क पे खेलता है कि बेचेगा तो पूरा और बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में उसकी गाड़ी बिकती है, जिसकी वजह से वहाँ पे प्रॉफिट बहुत हाई होता है और लोग उसकी गाड़ी पसंद भी करते हैं। इसी कंडीशन में ये डिपेंड करता है कंपनी के एक्स शोरूम प्राइस के ऊपर और किस व्हीकल को कितना बजट दिया गया, मतलब किस सेगमेंट को, टू व्हीलर में कितना बजट अलॉट हुआ है, थ्री व्हीलर में कितना बजट अलॉट हुआ है, फोर व्हीलर में कितना, उस हिसाब से आपकी गाड़ी का fame निकल के आएगा। तो मैं आपको अप्रॉक्स बताऊं तो अभी तो पाँच हज़ार पर kilowatt मिल रहा है ना, बाद में आपका सात हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में, हाँ इसके अंडर में आपको पर kilowatt मिलना चालू हो जाएगा। मैं मतलब आपको ग्यारह बारह हज़ार बिल्कुल नहीं मिलने वाला, चाहे आप कार ले लो या स्कूटी ले लो, बट अभी से तो आपको प्रॉफिट होगा बाकी कंपनी में। बट ओला यहाँ पे थोड़ा सा चालाकी ज़रूर दिखाएगा, वो अपना एक्स शोरूम प्राइस बढ़ा देगा, जिसके वजह से आपको fame का उतना फ़ायदा इनके कंपनी से तो देखने को नहीं मिल पाएगा। सपोज़ अगर आपको अभी S one X two kilowatt maybe eighty five thousand पड़ती है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड के कैलकुलेशन से, तो मे बी उस टाइम आपको अगर fame 3 इनको मिलता है तो आपके थोड़ा बहुत प्रॉफिट पाँच सात हज़ार रुपये का हो सकता है टू kilowatt वेरिएंट में। और अगर आप S one pro gen two लेते हो, अभी उसकी एक्स शोरूम प्राइस है एक लाख बत्तीस हज़ार रुपये, उस टाइम वो डेढ़ लाख हो जाएगा। उसमें fame 3 subsidy अगर तीस हज़ार मिलता है तो उसकी एक्स शोरूम प्राइस हो जाएगी one lakh twenty thousand rupees. तो आपको ऑन रोड पड़ेगा एक लाख तीस हज़ार। तो आपको टोटल दस हज़ार पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट देखने को मिलेगा ओला कंपनी में। बाकी एथर में, टी वी एस में और सिंपल वन में देखने को मिलेगा। अब सिंपल वन का क्या न्यूज़ है, सिंपल वन अब आपको हर जगह डिलीवरी देने का प्रॉमिस कर रहा है। अब उसके लिए मैं स्पेसिफिक वीडियो लाऊंगा। अब मेन बात करते हैं अब ये अप्लाई कब से होगा, तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपको डेली इन्फॉर्मेशन मिलते रहता है। तो ये अप्लाई होगा आपका सितंबर से जुलाई अगस्त में इसका पूरी तरीके से ऑफिशियल बजट आ जाएगा। बाकी ये कंफर्म न्यूज़ है, आपको fame 3 subsidy सितंबर में मिलने वाला, पर kilowatt आपको एट टू टेन थाउजेंड मिलेगा ही। तो अभी ईवी लेने का मतलब है कि नहीं, आप नीचे कमेंट सेक्शन में खुद बताना या आप अगस्त में लेना चाहोगे या सितंबर में लेना चाहोगे। और तब बहुत सारे लॉन्चेस होंगे और ओला की बाइक भी आने वाली है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thanks for watching.